Welcome to Expert Steno Academy. Expert Steno Academy में आप सभी का स्वागत है। आज की इस क्लास में हम एक नए कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे जो है Diphthongs का, यानी डबल वोवल साउंड। Diphthongs वो होते हैं जिसमें डबल वोवल साउंड आए, यानी दो आवाज़ें आई। जैसे आई वर्ड है, आई वर्ड में दो आवाज़ें आ रही हैं, आ की और ई की। ओ आई वर्ड है, उसमें दो आवाज़ें आ रही हैं, ओ की और ई की। यानी Diphthongs वो होते हैं जिसमें डबल वोवल साउंड आए, दो आवाज़ें आए। आई होप आप समझ गए होंगे Diphthongs क्या चीज़ है। There are four common diphthongs. Diphthongs चार तरह के होते हैं। फर्स्ट डिप्थोंग होता है आई का, सेकंड ओ आई का, थर्ड ओ डब्ल्यू का और फोर्थ यू का। आप लोगों को मुश्किल ना हो तो हम सबसे पहले इन दो डिप्थोंग के बारे में बात करेंगे, यानी आई और ओ आई डिप्थोंग के बारे में। जो आई डिप्थोंग होता है वो इस साइन से डिनोट होता है, यानी छोटे से वी के साइन से। सेकंड डिप्थोंग है ओ आई का, जो इस साइन से डिनोट होता है। ये मैंने बना के भी दिखाया है इसमें। ये दोनों डिप्थोंग यानी आई और ओ आई स्ट्रोक के हमेशा फर्स्ट प्लेस पे लगते हैं। मैंने कुछ एग्जाम्पल भी लिए हैं जिससे आपका ये कंसेप्ट और क्लियर हो जाए। ये आई और ओ आई डिप्थोंग के एग्जाम्पल है। फर्स्ट एग्जाम्पल मैंने लिया है टाई का। टी है, टी के फर्स्ट प्लेस पे जो डिप्थोंग है वो आई का है, तो ये बन गया टाई। सेकंड एग्जाम्पल मैंने लिया है टाइम का। टी है, एम है, टी के फर्स्ट प्लेस पे जो डिप्थोंग है वो है आई का, यानी टाइम बन गया। थर्ड एग्जाम्पल मैंने लिया है टॉय का। टी है और फर्स्ट प्लेस पे ये साइन है ओ आई डिप्थोंग का, यानी सेकंड डिप्थोंग का, ये बन गया टॉय। फोर्थ एग्जाम्पल मैंने लिया है टॉयल वर्ड का। टी है, एल है और फर्स्ट प्लेस पे ओ आई वाला डिप्थोंग है, टॉयल। अब हम बात करते हैं बाकी दो डिप्थोंग के बारे में, यानी ओ डब्ल्यू और यू डिप्थोंग के बारे में। जो ओ डब्ल्यू का डिप्थोंग होता है वो इस साइन से डिनोट होता है, ये मैंने बना के भी आपको दिखाया हुआ इस साइन से डिनोट होता है। जो फोर्थ डिप्थोंग है यू का, वो इस साइन से डिनोट होता है, ऐसे, ये मैंने इसमें बना के भी दिखाया हुआ है। अब इन दो डिप्थोंग के कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं ताकि आपका कंसेप्ट और क्लियर हो जाए।
फर्स्ट एग्जाम्पल मैंने लिया है काउड वर्ड का। इसमें के है, डी है और ओ डब्ल्यू वाला Diphthong है। ये Diphthong हमेशा थर्ड प्लेस पे लगते हैं। आप लोग सोच रहे होंगे कि ये के के थर्ड प्लेस पे ना लग के डी पे क्यों लगा हुआ है। इसमें इंटरवेनिंग वोवल वाला कंसेप्ट फॉलो हो रहा है, जिसके बारे में हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था। ये के पे ना लग के डी पे लग रहा है। मैंने आपको बताया था ना इंटरवेनिंग वोवल्स के बारे में कि जो थर्ड प्लेस पे आता है वो नेक्स्ट स्ट्रोक के बिफोर में लग जाता है, जैसे इसमें फॉलो हो रहा है। सेकंड एग्जांपल मैंने लिया है ड्यूटी वर्ड का। डी है, टी है और यू वाला Diphthong है। डी पे ना लग के टी पे लग रहा है, वो इंटरवेनिंग वोवल वाला कंसेप्ट है। थर्ड एग्जांपल मैंने लिया है म्यूल वर्ड का। जो थर्ड प्लेस पे लगता है वो ये वाला Diphthong होता है, यू वाला। एम है, एल है। एम पे ना लग के एल पे लग रहा है, वो इंटरवेनिंग वोवल वाला कंसेप्ट फॉलो होता है। अब आप लोग एक बात जान लीजिए कि जो आई और ओ आई वाले Diphthong हैं, जो फर्स्ट प्लेस वाले Diphthong हैं, वो अगर उनके साथ हम कोई भी वर्ड बनाएंगे तो वो अबव द लाइन आएगा, जैसे मैंने टाई, टाइम, टॉय और टॉयल में बना के भी दिखाया है, यानी लाइन के ऊपर, अबव द लाइन. और जो थर्ड प्लेस वाले Diphthong हैं, यानी ओ डब्ल्यू और यू वाले, ये वाले वर्ड्स आएंगे थ्रू द लाइन, यानी लाइन को काटते हुए, जैसे मैंने काउड, ड्यूटी और म्यूल वर्ड में बना के भी दिखाया है। अब हम बात करते हैं ज्वाइनिंग ऑफ Diphthongs की। जैसे फर्स्ट एग्जांपल मैंने लिया है आइटम का। आइटम वर्ड में आई वाला Diphthong लगा हुआ है टी के साथ। आई वाला Diphthong है, टी है और एम है। सेकंड एग्जांपल मैंने लिया है आइडल का। आई वाला Diphthong है, डी है और एल है। इसमें हम अगर आई Diphthong कोई भी स्ट्रोक के साथ प्रीफिक्स करेंगे तो ये ऐसे इस तरह करेंगे, जैसे मैंने आइटम और आइडल में आपको बना के भी दिखाया है। अब हम बात करते हैं कुछ और वर्ड्स के बारे में, जैसे I am, I will और नाउ का मैंने एग्जाम्पल लेके बताया है इसमें। जैसे हम अगर I am लिखेंगे तो आई Diphthong इस तरह जोड़ेंगे, आई वाला Diphthong और उसके साथ ही हम एम बना देंगे।
सेकंड एग्जाम्पल मैंने लिया है आई विल का। आई वाला Diphthong है और उसके साथ ही हम एल बना देंगे। थर्ड एग्जाम्पल मैंने लिया है नाउ का। इसमें नाउ में हम एन के बाद ओ डब्ल्यू वाला Diphthong यूज कर रहे हैं, जो इस तरह बनेगा। एन है और उसके बाद बिना पेन उठाए ओ डब्ल्यू वाला Diphthong है, नाउ। आई होप आपको ये वाला कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। पहले हम इन दो के बारे में हमने पढ़ा जो इस साइन से डिनोट होते हैं, ये हमेशा फर्स्ट प्लेस पे आते हैं। फिर हमने इन दोनों के बारे में पढ़ा जो इन दोनों साइन से डिनोट होते हैं और थर्ड प्लेस पे आते हैं। ये मैंने कुछ वर्ड्स के थ्रू आपको समझाया। फिर मैंने आपको ज्वाइनिंग के बारे में बताया जिसमें मैंने आइटम और आइडल का एग्जाम्पल लिया। उसके बाद मैंने आपको ये वर्ड्स कुछ बताए, I am, I will और नाउ, जिसमें मैंने आपको बताया कि Diphthongs कैसे ज्वाइन होते हैं। अब मैंने कुछ प्रैक्टिस के लिए आपके वर्ड्स लिखे हैं, इनकी आप प्रैक्टिस कर लीजिए। मैं एक बार बोल के बता देता हूँ। डाई, स्काई, काउ और काउट। इन चार वर्ड्स की आप एक एक पेज प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आपका कंसेप्ट और क्लियर हो जाए। तो आज की इस क्लास में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much.